यदि आप भी बिहार बोर्ड से इंटरमीडिएट ऑफ आर्ट्स अर्थात कि आर्ट्स से कला सब्जेक्ट से 2024 की बोर्ड एग्जाम देंगे तो आज से हम लोग शुरू कर रहे हैं आपकी हिस्ट्री का एक बैच। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पीछे मैं आपको बताया था कि आर्ट्स में पढ़ के कैसे आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं, वहां पे काफी विद्यार्थियों का कमेंट आ रहा था कि कोई ना कोई सब्जेक्ट शुरू कीजिए। तो अगर आपका भी एक सब्जेक्ट इतिहास है तो ये पहला क्लास होने जा रहा है, ध्यान से अंत तक समझिएगा, सीखने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि हिस्ट्री में कैसे आप 100 मार्क्स का ये सब्जेक्ट है तो हिस्ट्री में कैसे आप 100 में 100 लेकर आ सकते हैं। और उसके साथ साथ पहला चैप्टर जो है आपका ईंट मनके और अस्थियाँ हडप्पा सभ्यता वाला, वो चैप्टर हम लोग पढ़ेंगे। तो ध्यान से बस शुरू हो रहा है, स्टेप बाय स्टेप में समझना चाहिए। मैं हमेशा बताता हूं, चाहे मैं ऑफलाइन क्लास में पढ़ा रहा हूं या ऑनलाइन क्लास में, हम लोग हमेशा चर्चा करते हैं कि देखिए आर्ट्स में कोई बुराई नहीं है कि आप आर्ट्स सब्जेक्ट लिए। बुराई वहां से शुरू होता है कि कोई छात्र आर्ट्स सब्जेक्ट लेकर और साइंस के बराबर स्टडी नहीं करता है। और कोई भी छात्र आप आर्ट्स लिए हैं, हिस्ट्री ज्योग्राफी जैसे विषय से आप पढ़ाई कर रहे हैं, अगर साइंस वाले विद्यार्थियों के बराबर आप स्टडी कर ले रहे हैं तो उनसे ज्यादा बेनिफिट आपको है कि आपको आगे कोई भी एग्जाम जैसे यूपीएससी निकालना है, बीपीएससी निकालना है, तो उसके जीएस पेपर का तो तैयारी आप यहीं से कर रहे हैं, या आपको रेलवे, एसएससी, बैंकिंग सभी का जीएस जो होता है जनरल स्टडीज वाला पेपर, उसकी तैयारी आप कर ले रहे हैं हिस्ट्री में जैसे हम लोग पढ़ेंगे तो। तो मैं अभी बुक भी बताऊंगा, मैं लाइव आपको दिखाऊंगा कौन कौन सा बुक आपको पढ़ना है, क्या सिलेबस है 2024 का, और उसके साथ साथ कैसे आपको पढ़ना है, और पहला चैप्टर भी हम लोग पढ़ेंगे। ध्यान से चलिए शुरुआत करते हैं। क्लियर देखना है, ये आपको लिखने की आवश्यकता नहीं, पहले समझ लीजिए। नोट्स वगैरह कहां से मिलेगा वो भी मैं आपको बता दूंगा बिल्कुल फ्री में। अब चलिए यहाँ पे देखिए इंटर बोर्ड एग्जाम के लिए मैं बताया कि पहला क्लास है तो सिलेबस, एग्जाम पैटर्न सभी की हम लोग चर्चा कर रहे हैं। तो पहले चलिए मैं एग्जाम पैटर्न आपको बता रहा हूं किस रूप में प्रश्न आएगा, उसके बाद सिलेबस, उसके बाद एक एक चैप्टर पढ़ना हम लोग शुरू करेंगे। तो सबसे पहले इतिहास में देखिए तीन घंटा पंद्रह मिनट का आपको समय दिया जाता है पेपर सॉल्व करने के लिए। काफी आसान पेपर होता है, काफी प्रश्न previous year, previous year question paper से रिपीट करते हैं। सौ मार्क्स का एग्जाम होगा, प्रैक्टिकल वगैरह नहीं होगा। आगे इस तरह एग्जाम में भी इंस्ट्रक्शन मिलेगा, इसकी हम लोग चर्चा नहीं करेंगे, सीधे चलते हैं महत्वपूर्ण बात। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले इस साल 2024 बोर्ड एग्जाम में इंटर के इतिहास में आपसे 100 ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाएंगे खंड अ में, जिसमें से कोई 50 अपने को छोड़ देना है और कोई 50 आपको बना देना है। अगर आप ध्यान से, अगर आप लोग का सहयोग रहता है, क्लास वगैरह का शेयर आप करते हैं, डेली क्लास जुड़ते हैं, तो लाइव क्लास का एक समय दे दिया जाएगा कि इतना बजे डेली आपको क्लास करना है, बिल्कुल फ्री में क्लासेस चलेगा, फ्री में नोट्स मिलेगा। आसानी से पचास प्रश्न देखते देखते बना देंगे दस से पंद्रह मिनट में, इतना अच्छा से हम लोग पढ़ लेंगे। अभी हम पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कैसा नोट्स है और कैसे आपको पढ़ाई करना चाहिए। फिर आप पचास प्रश्न इसमें से सॉल्व कर देंगे तो आगे मिलेगा आपसे गैर वस्तुनिष्ठ प्रश्न, अर्थात कि विषयनिष्ठ प्रश्न, सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, और उसमें एक से तीस तक लघु उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें से पंद्रह का जवाब देना, इसके लिए तीस अंक। इसके लिए कितना अंक मिलेगा पचास, और ये दो दो अंक के रहेंगे तीस अंक। और फिर आगे प्रश्न संख्या इकतीस से अड़तीस तक आपसे दीर्घ उत्तरीय आठ प्रश्न पूछे जाएंगे, चार का जवाब देना है बीस, हो गया टोटल सौ।
हिस्ट्री में कोई भी प्रश्न अगर नहीं आएगा, अगर हम लोग शुरू से लेकर अंत तक पूरा चैप्टर पढ़ लें कि जो हम लोग के क्लास से बाहर का हो, तो काफी शानदार आपके लिए नोट्स तैयार किया गया है। सौ में सौ आसानी से आप लिख कर आएंगे। अब एग्जामिनर पर डिपेंड करता है कि आपको 95 दे, 90 दे, जितना दे, लेकिन प्रश्न आपका कोई भी गलत नहीं होगा। चलिए, ये तो हुआ एग्जाम पैटर्न। अब बात करते हैं क्या क्या चैप्टर अपने को पढ़ना है। देखिए 2024 बोर्ड एग्जाम में ऐसे इतिहास से कुछ चैप्टर हटाए जा रहे हैं सीबीएसई वाला एनसीईआरटी से, लेकिन अभी बिहार बोर्ड में कोई चैप्टर नहीं हटाएगा। तो 2024 में जो जो चैप्टर मैं बता रहा हूँ पूरा 15 चैप्टर वो आपको पढ़ लेना है। किस किस बुक से, तो वो भी मैं आपको लाइव दिखाऊंगा। देखिए यहाँ पे पहला चैप्टर है कक्षा बारहवीं का, ईंट मनके तथा अस्थियां, जो आज हम लोग पढ़ेंगे। ईंट मनके और अस्थियां हडप्पा सभ्यता से रिलेटेड चैप्टर है। दूसरा है राजा, किसान और नगर, आरंभिक राज्य और अर्थव्यवस्थाएं। तीसरा चैप्टर है बंधुत्व, जाति एवं वर्ग, आरंभिक समाज। चौथा चैप्टर है विचारक, विश्वास और इमारतें, सांस्कृतिक विकास। अब ये जो शुरू से इसमें आपको पंद्रह चैप्टर पढ़ने को मिलेगा पूरा इतिहास में। और अगर आप ट्वेल्थ का हिस्ट्री खरीदेंगे, मैं कहूंगा एनसीईआरटी खरीद के पढ़िएगा अगर खुद से पढ़ना चाहते हैं तो, क्योंकि वह सिलेबस होता है सीधे सीधे आगे आने वाले कई परीक्षाओं का। तो पंद्रह चैप्टर के लिए आपको तीन इतिहास का बुक पढ़ना होगा, एनसीईआरटी की हम लोग बात करें तो। इसमें इतिहास मैं दिखा दे रहा हूं, मैंने बोला आपको लाइव में दिखाऊंगा। यहाँ पे देखिए इतिहास के, भारतीय इतिहास के कुछ विषय भाग एक, फिर यहाँ पे भाग दो और फिर यहाँ पे भाग तीन। ये तीन क्लास ट्वेल्व का बुक है जो मैं आपको दिखा दे रहा हूं। यहाँ पे एनसीईआरटी वाला बुक है। यहाँ पे जो भाग वन है, यहाँ पे देख लीजिए भारतीय इतिहास के विषय भाग वन क्लियर आपको दिखाई दे रहा होगा, एनसीईआरटी का बुक है, इसी रूप में इसका कवर पृष्ठ आएगा। इसमें जो है इसी तीनों मिलाकर मैं बताया कि पंद्रह चैप्टर अपने को पढ़ना है। इसमें जो एक चैप्टर ये देख रहे हैं हडप्पा सभ्यता से लेकर और यहां तक विचारक, विश्वास और इमारतें, सांस्कृतिक विकास तक इसमें पढ़ने को मिल जाता है। यहाँ पे मैं दिखा दे रहा हूं, यहाँ पे देख लीजिए बताया जा रहा है भाग एक में सभी आपको पढ़ने को मिलेगा, अर्थात कि इस बुक में बस यही चार चैप्टर अपने को पढ़ने को मिलता है जो यहाँ पे लिखा हुआ देख रहे हैं। बस एक बुक से भाग वन से इतना ही काम आप कर सकते हैं। चलिए अब आगे देख लेते हैं और कौन कौन सा चैप्टर पढ़ना है। फिर भाग दो इतिहास का बुक आप लेंगे तो उसमें आपको पांचवा चैप्टर मिलेगा यात्रियों के नजरिए से, काफी शानदार चैप्टर है, भक्ति सूफी परंपरा। और यहाँ पे अगला चैप्टर एक साम्राज्य की राजधानी विजयनगर, किसान जमींदार और राज्य शासक और मुगल दरबार इतिवृत्ति। ये जो पांच से लेकर नौ नंबर चैप्टर आप देख रहे हैं, इसके लिए आपको पढ़ना होगा भारतीय इतिहास के कुछ विषय भाग दो। ये वाला ये पूरा दिया गया है जो भी आप देख रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे बताया भी जा रहा है कि भाग दो में क्या क्या दिया गया है। तो भाग दो वाला से ये सभी चैप्टर आप कंप्लीट करेंगे। फिर आगे की तरफ बढ़े हम लोग दस नंबर पाठ देखते हैं क्या है इतिहास का, तो उपनिवेशवाद और देहात, विद्रोह और राज्य। अगला चैप्टर है औपनिवेशिक शहर, ये काफी महत्वपूर्ण चैप्टर है, महात्मा गांधी और राष्ट्रीय आंदोलन, विभाजन को समझना संविधान का, ये तो सभी यहां से जो चैप्टर शुरू हो रहा है ये काफी महत्वपूर्ण है, सीधे सीधे संघ लोक सेवा आयोग के सिलेबस को कवर करते हैं। तो ये सभी चैप्टर के लिए जो दस से पंद्रह तक आप देख रहे हैं, इसके लिए आपको पढ़ना होगा ये वाला बुक, भारतीय इतिहास के कुछ विषय भाग तीन, जो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। तो ये तीन बुक इतिहास के आता है क्लास ट्वेल्व का एनसीईआरटी, जिसमें चैप्टर वन से लेकर पंद्रह तक को कवर किया गया है। यही पंद्रह चैप्टर है, अपने को कोई नहीं छोड़ना है, ये पूरा पंद्रह चैप्टर अपने को पढ़ना है 2024 बोर्ड एग्जाम के लिए। हो सकता है 2025 में बिहार बोर्ड भी बदलाव करे तो उस समय की बात अलग है। अभी तक तो मैंने आपको बताया कि आज का क्या सिलेबस है, कौन कौन चैप्टर पढ़ना है, किस बुक से पढ़ना है, क्या एग्जाम पैटर्न है, कैसे एग्जाम होगा। अब पहला जो हम लोग का चैप्टर है उसको थोड़ा सा हम लोग समझते हैं। देखिए जो ये चैप्टर, ये जो बुक है एनसीईआरटी का, ये काफी ऊपर की बात करता है, लेकिन हम लोग अभी जो आप जानते हैं हडप्पा सभ्यता क्लास सिक्स में भी आपको पढ़ने को मिला होगा, तो वहां से जो जो ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं, पहले मैं उसको रिवीजन करा दे रहा हूं, फिर आपके उच्च लेवल की बात करेंगे। अर्थात कि हडप्पा सभ्यता की बेसिक हम लोग जल्दी जल्दी एक बार देख ले रहे हैं ताकि बेसिक में कोई दिक्कत नहीं हो, क्योंकि यहां से भी खूब ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाते हैं। तो देखिए पहला चैप्टर हम लोग पढ़ने जा रहे हैं ईंट मनके तथा अस्थियाँ हडप्पा सभ्यता की। एक प्रश्न पूछता है सीधे सीधे प्रश्न उत्तर, क्योंकि आप सभी सिक्स क्लास में पढ़े होंगे, अगर नहीं पढ़े होंगे तो आपका रिवीजन हो जा रहा है। ये बेसिक बात हम लोग कर रहे हैं हडप्पा सभ्यता। उसके बाद क्लास ट्वेल्व के एनसीईआरटी हम लोग उठाकर पढ़ेंगे। देखिए यहाँ पे पहला प्रश्न क्या पूछा जाता है कि हडप्पा सभ्यता किस युग की थी, तो रट जाएंगे कांस्य युग की थी। हडप्पा सभ्यता किस युग की थी, तो कांस्य युगीन सभ्यता थी। तो ऑप्शंस आएंगे, सीधे सीधे आपको टिक कर देना है। उस समय कौन सा इतिहास का काल चल रहा है, तो, तो आदि इतिहास का काल चल रहा था। आगे इतिहास के काल के बारे में हम लोग पढ़ेंगे तो वहां पे विस्तृत चर्चा करेंगे। अभी मैं रिवीजन करा रहा हूं, सभी सिक्स में भी आप पढ़े होंगे और ट्वेल्व में भी इससे खूब प्रश्न आते हैं। तो पहला प्रश्न बन गया कि सर हडप्पा सभ्यता किस युग की थी, तो कांस्य युग की। उसमें इतिहास कौन सा चल रहा था, तो आदि इतिहास काल। हडप्पा की सभ्यता कैसी थी, ये प्रश्न तो कई बार पूछा गया था। तो हम जानते हैं हडप्पा सभ्यता नगरीय सभ्यता थी, अर्थात कि वहां के लोग व्यापार करते थे, कृषि पर निर्भर नहीं थे। तो ये प्रश्न पूछेगा कि हडप्पा सभ्यता किस प्रकार की सभ्यता थी, नगरीय, ग्रामीण, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं, तो हम क्या टिक करेंगे, नगरीय सभ्यता थी। और कुछ महत्वपूर्ण जल्दी से हम लोग रिवीजन कर ले रहे हैं, विस्तार की हम लोग चर्चा कर रहे हैं, यहां से ध्यान से समझिएगा कि हडप्पा सभ्यता का विस्तार कहां से कहां तक था। तो हडप्पा सभ्यता का विस्तार यहां पे मैं आपको एक पिक्चर बना के समझा दे रहा हूं। देखिए टू डायमेंशन है तो इसमें डायरेक्शन हम लोग कैसे खींचते हैं ये आपको समझ लेना है। तो यहाँ पे मैं आपको एक खींच कर दिखा दे रहा हूं, यहाँ पे आपको उम्मीद कर रहा हूं दिखाई दे रहा होगा। देखिए यहाँ पे टू डायमेंशन जब भी फिगर में हम लोग ग्राफ बनाएंगे तो यहाँ पे हमारा ऊपर हो जाता है नॉर्थ, नीचे हो जाता है अपना साउथ। यहाँ पे ठीक से समझ लीजिएगा, नीचे क्या हो जाता है हमारा, तो नीचे हो जाएगा यहाँ पे साउथ अर्थात कि दक्षिण, इधर होता है ईस्ट और इधर होता है वेस्ट अर्थात कि पश्चिमी। क्लियर समझना है। तो पूछेगा हडप्पा सभ्यता का विस्तार, तो हडप्पा सभ्यता का विस्तार देखिए उत्तर में, ऊपर देख रहे हैं, ऊपर क्या है, नॉर्थ है, उत्तर है, यहाँ पे देख पा रहे हैं, तो उत्तर में ये साइड नॉर्थ है। नॉर्थ में कहां तक था, तो मांदा, मांदा कहाँ है, जम्मू कश्मीर तक। और यहाँ पे दक्षिण में साउथ में कहां तक था? तो दाइमाबाद महाराष्ट्र तक। ये प्रश्न कई बार पूछा गया है। और फिर इधर अर्थ से साउथ तक इसका डिस्टेंस तो 1400 वर्ग किलोमीटर था। और फिर यहाँ पे पूरब में पूछेगा तो आलमगीरपुर मेरठ, मेरठ कहाँ है? तो यूपी में। और पश्चिम में पूछेगा तो बलूचिस्तान सुतकागेडोर तक था। पूरा इसका 1600 ये एरिया था। और ये वाला एरिया नॉर्थ टू साउथ 1400 और यहाँ पे ईस्ट टू वेस्ट कितना था? तो 1600। अब देखिए लगभग में एरिया बताया जा रहा है क्योंकि हड़प्पा सभ्यता में काफी इमारतें जो पहले से ही नष्ट हो चुका था, लेकिन फिर भी लगभग में। अब यहां से प्रश्न क्या क्या बन सकता है कि हड़प्पा सभ्यता का विस्तार बताइए, तो पूरा फिगर बनाकर हम लोग लिख सकते हैं, दोनों अंक में आएगा। तो हड़प्पा सभ्यता जो कांस्य युगीन सभ्यता थी उसका आपके उत्तर में मांदा जम्मू कश्मीर से लेकर दक्षिण में दाइमाबाद महाराष्ट्र तक फैली थी। और उसी प्रकार पूरब में आलमगीरपुर मेरठ यूपी से लेकर पश्चिम में सुतकागेडोर बलूचिस्तान तक, बलूचिस्तान प्रांत तक सभ्यता फैली थी। दो अंक मिलेगा। ऑब्जेक्टिव प्रश्न भी इससे काफी बन सकते हैं। हड़प्पा सभ्यता का आपका उत्तरी अंतिम भाग कौन सा था? तो मांदा, जो कहाँ है? जम्मू कश्मीर में। दक्षिणी भाग लास्ट बताइए तो दाइमाबाद महाराष्ट्र में। पूर्वी भाग तो आलमगीरपुर कहाँ है? मेरठ यूपी में, उत्तर प्रदेश में। पश्चिमी भाग तो बलूचिस्तान के सुतकागेडोर में। तो यहां तक विस्तार आपने समझा क्लियर, एक एक चीज ध्यान से आपको समझते चलना है। फिर यहाँ पे आगे की तरफ और कुछ महत्वपूर्ण हम लोग बात करें तो वो पूछता है कि हड़प्पा सभ्यता के लोगों की प्रमुख व्यवसाय क्या था, पेशा क्या था? तो प्रमुख पेशा क्या था? व्यापार। इसलिए तो मैं शुरू में बताया कि नगरीय सभ्यता थी तो वहां के प्रमुख पेशा क्या था? व्यापार था। पशुपालन के वहां पे साक्ष्य मिलते हैं कि वहां के लोग पशुपालन का भी कार्य करते थे। कौन कौन से पशु के साक्ष्य मिले हैं? तो गाय, भैंस, भेड़, बकरी इत्यादि के साक्ष्य मिलते हैं। मोहनजोदड़ो से लेकर कई प्रश्न पूछे जाते हैं, आगे हम लोग विस्तार से पढ़ेंगे। अभी हम लोग पीछे वाले क्लास का मैं आपको रिवीजन करा रहा हूं, जहां से सीधे सीधे प्रश्न बिहार बोर्ड पूछता है। यहां से देखिएगा आज की क्लास से कितना ज्यादा प्रश्न रहेगा, चाहे आप सेंटर एग्जाम दें या फाइनल बोर्ड एग्जाम दें। तो मोहनजोदड़ो जो शहर था वो काफी प्रसिद्ध शहर था, इसमें मूवी भी बन चुका है मोहनजोदड़ो, आप देखे भी होंगे। तो वहां पे देखिए मोहनजोदड़ो के बारे में कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न पूछता है कि हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन था? तो सर मोहनजोदड़ो। याद करते चलेंगे, सीधे सीधे प्रश्न आएगा। सबसे विशाल स्नानागार, स्नानागार मतलब जो बाथरूम जो होता है जहां पे हम लोग स्नान करते हैं, तो सबसे विशाल सबसे बड़ा स्नानागार हड़प्पा सभ्यता के किस शहर से मिला है? तो मोहनजोदड़ो से। सबसे बड़ा अन्नागार, अन्नागार मतलब अनाज रखने की कोठार, तो सबसे बड़ा अनाज रखने की कोठार हड़प्पा सभ्यता में किस शहर से प्राप्त हुआ है? तो मोहनजोदड़ो से। सबसे बड़ी इमारत कहाँ पे है? तो मोहनजोदड़ो में। तो ये सभी चीज आपको फैक्ट्स याद रखना है। चलिए आगे बढ़े, उससे पहले अगर आपके मन में ये प्रश्न आ रहा हो कि कहां से हम लिखेंगे, तो एक तो क्लास देख देख कर आराम से मोबाइल को फुल स्क्रीन मोड में ऐसे रख के और आप नोट्स कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। और दूसरा तरीका है कि टेलीग्राम ग्रुप होगा, ये तो bseb classes में भी हम लोग क्लास कर रहे हैं, A r carrier point search कीजिएगा इस तरह, जो हम लोग का दूसरा यूट्यूब चैनल है, A r carrier point Telegram पे, टेलीग्राम आप समझ रहे हैं, टेलीग्राम पे इस तरह आपको सर्च करना है और A r carrier point का टेलीग्राम ग्रुप आएगा जिसमें करीब करीब इक्यावन के के लगभग बच्चे जुड़े हुए हैं, उसमें आपको जुड़ जाना है। वहां पे जैसे ही ये क्लास खत्म होगा पीडीएफ भेज दिया जाता है, या दूसरा तरीका है कि इसको रोक रोक कर भी आप लिख सकते हैं। और इस क्लास को देखिए अगर आप शेयर करते हैं, देखिए ऑफलाइन में ऑनलाइन में काफी अंतर होता है। ऑनलाइन ऑफलाइन में क्या है कि बस आप एक बोर्ड लगाएं, मार्कर उठाए, पढ़ाना शुरू कर दे, लेकिन ऑनलाइन में देखिए पीडीएफ आपके लिए इतना शानदार फ्री में हम सब चीज आपको दे रहे हैं। पीडीएफ भी आपके लिए इतना तैयार करने में काफी समय लगता है। शानदार नोट्स है, अभी तक आप पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं। उसके बाद लाइटिंग वगैरह, बोर्ड वगैरह काफी ज्यादा इसमें से इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है। तो आपको क्या करना है कि बस आपको कुछ नहीं करना। अगर आप पढ़ना चाहते हैं, मैं गारंटी दे रहा हूँ कि अगर पूरा चैप्टर हम लोग पढ़ लिए, तीनों इतिहास का बुक मेरे पास है, अगर तीनों इतिहास का बुक आपको पढ़ा दिया गया तो सौ में सौ आप बिल्कुल सही सही बनाकर आएंगे। अगर आपका राइटिंग वगैरह सही होगा, एग्जामिनर अच्छा से आपका कॉपी चेक करेगा तो 95 नंबर तो आपका आसानी से आएगा हिस्ट्री में। बस अगर सब चैप्टर हम लोग पढ़ लिया, सब हम लोग आगे आगे क्लास कब कंटिन्यू करेंगे, जब इस क्लास को आप अधिक से अधिक शेयर करते हैं, अधिक से अधिक बच्चों तक पहुंचाएंगे, हर जगह स्टेटस वगैरह लगाएंगे कि यहाँ पे क्लास चल रहा है, नोट्स मैं प्रोवाइड कराऊंगा टेलीग्राम पे, तो वहां से स्क्रीनशॉट लेकर आप अपने सभी जो भी आप फेसबुक चलाते होंगे, व्हाट्सएप ग्रुप, सब जगह आप स्टेटस लगाएंगे तो आपके जो भी दोस्त मित्र होंगे वो इस क्लास से जुड़ेंगे, तो हम लोग इस क्लास को कंटिन्यू करेंगे और जो भी पंद्रह चैप्टर में सिलेबस का बताया वो सभी समाप्त कर देंगे। तो उम्मीद करो आप क्लियर समझ चुके हैं कि आपको क्या करना है। बस क्लास जैसा आपके लिए फ्री में चल रहा है, फ्री में इतना शानदार नोट्स जिसको काफी लोग इसको पैसा लेकर बेचते हैं नोट्स को, वो आपको दिया जा रहा है। तो आपको हर जगह बस शेयर करना है ताकि आपका क्लास नहीं रुके। जब आप लोग शेयर नहीं करेंगे तभी क्लास हम लोग रोकते हैं, अगर शेयर करते हैं तो डेली एक टाइम दे दिया जाएगा और उस समय पर आपको जैसे ऑफलाइन क्लास करते हैं वैसे लाइव क्लास चलेगा। चलिए अब यहाँ पे तो शेयर आपको करते रहना है हर जगह। अब यहाँ पे देखिए मोहनजोदड़ो के बारे में हम लोग समझ रहे थे कि मोहनजोदड़ो की क्या क्या विशेषता है, ये सभी सीधे सीधे प्रश्न उत्तर की चर्चा करें, सीधे सीधे एग्जाम में सभी प्रश्न आएंगे। अगर Question Bank का आप अध्ययन करते होंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर तब आपको मालूम होगा। चलिए और आगे कुछ बात कर लेते हैं हडप्पा सभ्यता के बारे में। ये जो अभी मैं बताने जा रहा हूं इसको रट कर घोर कर पी जाइएगा, यहां से काफी ज्यादा प्रश्न पूछा जाएगा। जो यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, ये किस कौन सा स्थल का खोज किसने किया, कब किया, कहाँ है, किस नदी के किनारे है, इससे प्रश्न नहीं आए दो चार ऐसा हो ही नहीं सकता है। और सब्जेक्टिव में भी उत्तर लिखते समय ये कार्य करेगा, तो ध्यान से समझना है आपको। सबसे पहला हडप्पा का महत्वपूर्ण जो हडप्पा सभ्यता है, जिसे हम सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से भी जानते हैं, ये भी आपने समझा कि हडप्पा सभ्यता को किस और अन्य नाम से जानते हैं, तो सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से भी जानते हैं। तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण स्थल सबसे पहली बार खोजा जाता है आपका यहाँ पे हडप्पा। और हडप्पा की खोजकर्ता कौन है, ये प्रश्न पूछेगा कि हडप्पा की खोज किसने किया, तो दयाराम सहनी ने। कब किए थे, 1921 ईस्वी में। वर्तमान स्थिति क्या है, तो पाकिस्तान में पड़ता है।
किस नदी के तट पे बसा था? तो रावी नदी के तट पे। ये प्रश्न तो कई बार पूछा गया, तो इसी तरह रट जाना है। फिर अगला शहर है मोहनजोदड़ो, जिसकी चर्चा हम लोग कर रहे थे। तो मोहनजोदड़ो जो है इसकी खोजकर्ता पूछेगा, इसका खोज किसने किया था? राखल दास बनर्जी। खोजकर्ता का मतलब कि हड़प्पा सभ्यता देखिए, जैसे रेलवे का कार्य चल रहा था तो खुदाई के समय नीचे दब गया था तो मिला। जैसे हम लोग किस तरह बात करते हैं कि भारत का खोज किसने किया, तो वास्को डिगामा ने चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। लेकिन आप जानते हैं भारत कोई भूला थोड़ा गया था कि उसका खोज हुआ। खोज का मतलब है कि उसको दुनिया के सामने प्रस्तुत करना। खोज के दो स्पेलिंग हम लोग पढ़ते हैं, एक होता है सर्च, किसी चीज को आप सर्च कर रहे हैं, जैसे आपका कुछ भूला गया, जैसे पेन गिर गया भूला गया, मैं इसको खोज रहा हूं, मैं कहूंगा इसका मतलब मैं इसका आविष्कार नहीं कर रहा हूं कि मैं इसको खोज रहा हूं, अर्थात ये था पहले से, इसको मैं आपके सामने लाकर रख दे रहा हूं। और एक होता है डिस्कवर करना, जैसे साइंटिस्ट वाले लोग होते हैं कि उसको खोज करे कोई नया चीज, मोबाइल फोन बना दिया जो कभी दुनिया के सामने नहीं था, लाइटिंग वगैरह हर चीज, तो डिस्कवर में होता है नया खोज करना और सर्च। तो जो भी आप पढ़ते हैं कि भारत का खोज हुआ, अमेरिका का खोज कोलंबस ने किया, भारत का खोज वास्को डिगामा ने किया, ये हड़प्पा सभ्यता के स्थल का खोज तो ये लोग क्या कर रहे थे, सर्च कर रहे थे, डिस्कवर नहीं। अर्थात कि इन लोगों ने बस इसको दुनिया के सामने रखा, ये पहले से था, इसके बारे में दुनिया को हमको जानकारी नहीं था हम लोगों को, तो इन लोगों ने बताया कि ये भी सभ्यता था और यहाँ पे स्थित था। ये क्लियर आपको समझना है, खोज से यही तात्पर्य है। तो मोहनजोदाड़ो की खोज किसने किया था? राखल दास बनर्जी ने। कब? तो सर 1922 ईस्वी में। कहाँ स्थित है? तो सिंध प्रांत में। किस नदी के तट पे है? तो सिंधु नदी के तट पे स्थित है। उसके बाद इसका प्रमुख शहर है कालीबंगा। रटते चलिएगा, एक बार बता रहा हूं, जोड़ देकर बोल रहा हूं इस बात पे कि इससे खूब ज्यादा प्रश्न सीधे सीधे पूछे जाएंगे। तो कालीबंगा की खोज करता है, अर्थात इसका खोज किसने किया था? तो ब्रजवासी लाल ने। कब किए थे? तो 1961 ईस्वी में। कहां पे है इसकी स्थिति? तो राजस्थान में। किस नदी के किनारे है? तो राजस्थान के घग्गर नदी के किनारे ये बसा था। और लोथल की खोज तो रंगनाथन राव ने किया था। कब? उन्नीस सौ चौवन में। इसकी वर्तमान स्थिति गुजरात में, और इसका जो है भोगवा जो है नदी के किनारे स्थित सभ्यता था। देखिए जो आजादी के बाद, अर्थात कि आजादी से पहले 1921-22 में भी खोज हुआ, उस समय पाकिस्तान में ज्यादा क्षेत्र मिले हैं, उसमें पाकिस्तान था नहीं, आप जानते हैं। हमारा बाद में हुआ। अब हम लोग देखिए यहाँ पे हम लोग पढ़ रहे थे 1900, यहाँ पे देख रहे हैं कितना में खोज हुआ, 21 में, 22 में, ये सभी आजादी के बाद खोज हुआ है। तो आजादी के बाद अगर ये प्रश्न पूछे कि हड़प्पा सभ्यता के सबसे अधिक स्थल कहाँ से मिले हैं, भारत में बात करें तो गुजरात से मिले हैं, ये भी प्रश्न एक बन सकता है। अब देखिए अगला जो आपका स्थल है धौलावीरा। तो धौलावीरा की खोज आर एस बिष्ट के द्वारा किया गया था। कब? तो उन्नीस सौ नवासी से नब्बे के बीच में। कहाँ स्थित है? तो गुजरात में। स्थल हम लोग चर्चा कर चुके थे, अभी पीछे मैं आपको समझाया था। चन्हुदड़ो एक जगह है हड़प्पा सभ्यता का, इसकी खोज गोपाल मजमूदार ने किया था 1931 ईस्वी में, सिंध प्रांत में स्थित है, सिंधु नदी के किनारे है। रंगपुर भी एक जगह है जिसकी खोज माधो स्वरूप वत्स ने किया था उन्नीस तिरपन से चौवन में जो भी गुजरात में है मादर में। देखिए सबसे अधिक आजादी के बाद जो हड़प्पा सभ्यता युगीन जो जगह मिले हैं वो कहाँ मिले हैं, गुजरात में। तो ये पूरा जो ये लिस्ट आप देख रहे हैं यहाँ पे जो हम लोग चर्चा की और यहाँ पे इसको जरूर आपको रट जाना है। यहाँ से खूब ज्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं और इस साल भी 2024 बोर्ड एग्जाम में भी इंटर के पूछे जाएंगे। ये हर साल के लिए संभावित प्रश्न है। चलिए आगे कुछ और महत्वपूर्ण बात करें तो यहाँ का हड़प्पा सभ्यता के लोगों का धार्मिक जीवन कैसा था। तो यहाँ के लोग धरती की पूजा करते थे, वृक्ष और पशु की पूजा करते थे, पशुपति महादेव की पूजा करते थे। एक सींग वाला जानवर, ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि वो गेंडा हो सकता है, एक सींग वाले जानवर की पूजा करने का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। और यहाँ पे कुबड़ वाला सांड का ये लोग पूजा करते थे और मंदिर का कोई भी साक्ष्य प्राप्त नहीं हुआ है। अर्थात ये लोग धरती की पूजा, वृक्ष और पशु की पूजा, ये सभी चीज की पूजा करते थे, लेकिन वहां पे मंदिर का अर्थात लोग मंदिर निर्माण नहीं करते थे, मंदिर का कोई भी साक्ष्य प्राप्त नहीं हुआ है हड़प्पा सभ्यता में। चलिए अब बात करते हैं नगर किस तरह था। तो नगर दो हिस्सों में बटा हुआ था। पहला हिस्सा था वो था उसे हम लोग जानते हैं दुर्ग के नाम से और दूसरा का निचला नगर के नाम से। दुर्ग में जो शहर का पश्चिमी हिस्सा था और निचला नगर पूर्वी हिस्सा था। सभी आगे उत्तर जब हम लोग लिखना सीखेंगे उसमें एक काम आएगा। अभी ये सभी सिक्स में भी हम लोग पढ़े थे तो उसी का मैं आपको रिवीजन करा रहा हूं, जहां से खूब प्रश्न पूछे जाते हैं। तो शहर के संपन्न लोग कहाँ रहते थे ये प्रश्न पूछे तो शहर के संपन्न लोग दुर्ग में रहते थे, जो शहर का पश्चिमी हिस्सा था। और शहर और सामान्य लोग जो हैं वो शहर के सामान्य लोग पूर्वी हिस्सा में रहते थे, जिसे निचला नगर कहा जाता था। तो दुर्ग और निचला नगर में आपने अंतर समझा। चलिए आगे और कुछ महत्वपूर्ण चीज देखेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे अब बताया जा रहा है कि हड़प्पा सभ्यता का अंत। तो देखिए ऐसे हड़प्पा सभ्यता के अंत को लेकर काफी इतिहासकारों में काफी विभेद रहा, अर्थात कि हड़प्पा सभ्यता का अंत कैसे हुआ इसमें हर एक इतिहासकार का अलग अलग मत है। लेकिन उसमें कुछ महत्वपूर्ण मत की चर्चा करें तो कुछ इतिहासकार मानते हैं कि बाढ़ आने की वजह से हड़प्पा सभ्यता का अंत हो गया। और जो मोहनजोदाड़ो फिल्म बना था हड़प्पा सभ्यता, उसमें यही दिखाया जा रहा है कि बाढ़ वगैरह आने से उसमें अंत होता है। लास्ट वाला अगर सीन आप देखे होंगे तो कुछ इतिहासकार का मानना है कि भूमि का बंजरता बढ़ गया था, वहां पे कुछ हो नहीं रहा था कृषि वगैरह का कार्य। तो जानते हैं जहाँ पे कृषि नहीं वहां से मानव पलायन कर जाता था, क्योंकि वहां पे दूसरा कोई ऑप्शन बचता नहीं है, खाने पीने की जब सामग्री मिलेगा नहीं। कुछ इतिहासकारों का मानना है कि भूमि की बंजरता के वजह से लोग वहां से पलायन कर गए। कुछ इतिहासकार मानते हैं कि बाहरी हमला हो गया जिसकी वजह से हड़प्पा सभ्यता के लोग वहां से चले गए। कुछ भूकंप को कारण मानते हैं। अर्थात कि हर एक इतिहासकार का हड़प्पा सभ्यता के को लेकर अलग अलग मतभेद रहा है। तो ये पूरा जो भी हमने हड़प्पा सभ्यता के बारे में बताया सभी पीछे का रिवीजन हम लोग किए हैं और उसके साथ साथ यहाँ से खूब ज्यादा प्रश्न देखिएगा आज के इस छोटे से क्लास से कितना ज्यादा प्रश्न पूछा जाएगा बोर्ड इंटर बोर्ड एग्जाम 2024 के हिस्ट्री के पेपर में।
अब चलिए आज के क्लास के माध्यम से मैंने सिलेबस बता दिया आपको, कौन कौन सा चैप्टर पढ़ना है, कौन बुक पढ़ना है, किस बुक में कितना चैप्टर दिया गया है, उसके साथ साथ क्या एग्जाम का पैटर्न है, सभी चीज हम लोग सीखे हैं। हडप्पा सभ्यता के बारे में थोड़ा सा हम लोग चर्चा किए हैं, जो पहला चैप्टर उसकी शुरुआत कर दिया है। अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए, शानदार पीडीएफ आपके लिए तैयार किया गया, तो आपको A r carrier point का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है या टेलीग्राम पे सर्च करके ज्वाइन हो सकते हैं। अभी क्लास आप bseb E classes पे ही क्लास आपका चलेगा, तो इसको आपको शेयर करना है हर जगह। अगर आप लोग अधिक मात्रा में शेयर करते हैं, अधिक मात्रा में जुड़ते हैं, तो ऐसे ही हम लोग पूरा जो भी पंद्रह चैप्टर हिस्ट्री का वो समाप्त करेंगे और किसी विषय का आपका डिमांड आएगा तो उसको भी शुरू करेंगे। तो क्लास को शेयर जरूर कीजिएगा, उसके साथ साथ टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके जल्दी से पीडीएफ प्राप्त कर लीजिए। मिलेंगे अगले क्लास में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।